हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज देखिए हमने dhoti salwar बनाई है और ये जो dhoti salwar हमने बनाई है ये एक ऑर्डर पे ही बनाई है। हमारी estitching डॉट कॉम के नाम से वेबसाइट है जिस पे हमें ऑर्डर आया था, वो हम आपको अपनी वेबसाइट दिखाएंगे। अगर आप भी ऑर्डर करना चाहते हो तो आप ऑर्डर कर सकते हो, मन चाहे अपनी पसंद के कपड़े आप हमसे सिलवा सकते हो। तो ये हमारी वेबसाइट है, इसी पे ऑर्डर आया था और कोई घबराने वाली बात नहीं है इसमें, मतलब आप विश्वास कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि कोई फ्रॉड वेबसाइट है, ऐसा कुछ नहीं है। हम पूरा, हम उनसे फ़ोन करके हमने बात की थी कि आपको मतलब आपकी लेंथ वगैरह पूछी थी हमने उनसे, और जब हमने कुरियर किया था तब भी हमने उनके पास फ़ोटो भेजा था अपना। कुरियर जब हमने पोस्ट ऑफिस में लेके गए थे तब भी हमने फ़ोटो भेजा था। तो आप हमसे बनवा सकते हो और हमें ऑर्डर दे सकते हो। तो चलिए कटिंग और stitching शुरू करते हैं, जिसके लिए हमने ढाई मीटर नेट और ढाई मीटर ही हमने लाइनिंग ली है। तो सबसे पहले हम अपने नेट के ऊपर कटिंग करेंगे। ये हमारा नेट है और ये मेरे चैनल पे काफ़ी videos हैं, मतलब कि ख़ासकर मुझे नेट की ये जो dhoti salwar है ये मेरी बहुत पसंद आती है मेरे चैनल पे, तो इसके ऑर्डर मुझे ज़्यादा आते हैं। तो मैंने इसको टू फोल्ड करके और ऐसे तिरछा मिला दिया, जैसे कि आपको दिखाया है। आप बना भी सकते हो, अगर आपको stitching में इंटरेस्ट है तो आप मुझसे ही सीख के अपने लिए बहुत ही अच्छा बना सकते हो। अगर आपको सिलाई नहीं आती है तो आप हमें ऑर्डर दे सकते हो, ऑनलाइन भी दे सकते हो, वेबसाइट द्वारा भी दे सकते हो। तो देखिए हमने कपड़े को अच्छे से बराबर कर लिया। अब हमारा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको दिख रहा है इसको हम निकाल देंगे, क्योंकि इसमें से हम अपनी बेल्ट और अपनी मोहरी बना लेंगे, क्योंकि हम इसमें बड़वा मोहरी लगाते हैं जिससे हाइट है वो एकदम बरकरार रहती है patiyala salwar की तरह। जैसे कि आपने वीडियो में देखा होगा कि जब dhoti salwar बनाते हैं, झुकते हैं तो पीछे से वो उठती है, लेकिन हम मैं जो dhoti salwar बनाती हूँ वो मेरी dhoti salwar बिल्कुल patiyala salwar जैसी होती है, मतलब नहीं कि एक किधर से उठेगी और एकदम परफेक्ट रहेगी। तो यहाँ से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कटिंग कर दिया है। तो देखिए हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल दिया है, जिससे हमारी मोहरी और हमारी जो बेल्ट है वो बनेगी। अब हम मोहरी लेंगे सबसे पहले, जैसे हम मोहरी की चौड़ाई छः इंच रखेंगे तैयार, जिसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे, तो टोटल हम सात इंच ले रहे हैं। और देखिए जब भी मोहरी कट करें, जो बंद वाली साइड है उसको नीचे की साइड, मतलब ज़्यादा ऊपर की साइड लेंगे तो एकदम कोना निकलेगा, लेकिन आप उसको नीचे की साइड करके लेंगी तो आपका जो कोना है वो नहीं आएगा। अब हम ऊपर सात इंच बेल्ट के लिए निकाल के और अपना आसन नापते हैं यहाँ से। तो हम जो आसन की लेंथ है वो हम सोलह इंच लेंगे, जिसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन। और यहाँ से हम नाप रहे हैं तो हमारा नौ इंच बैठ रहा है। अब यहाँ से हम डेढ़ इंच पे ऐसे लेके और एक बॉक्स बना लेंगे खुली वाली साइड को।
और गोलाई दे देंगे हल्की सी। और जो ये कोना है यहाँ से इसको कट नहीं करना है, बस हम यहाँ से निशान बता रहे हैं, डेढ़ इंच पे निशान लगा के और यहाँ पे हमें जब सिलाई करेंगे तब प्लेट डालेंगे, तो यहाँ से आपको कपड़े को कट नहीं करना है। अब जो भी ड्राफ्टिंग हमने की है उनकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से पहले हम इसकी कटिंग करेंगे और इसको हम आपको अस्तर कटिंग करने के बाद खोल के भी दिखाएंगे कि मतलब ऐसे कटिंग करने से जो कोना होता है वो बिल्कुल भी नहीं बनता है। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने पहले से ही कर रखा है, जो मुझे कमेंट करते हैं, इतना सारा प्यार करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए यहाँ से हमने इसको कटिंग कर लिया है। अब हमने अस्तर को भी ऐसे ही तिरछा बिछा लिया है, आप देख सकती हैं। अब जहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको निकाल देंगे और हम इसकी कटिंग कर देंगे। जहाँ से भी आपको एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको हम निकालते हुए यहाँ से पूरा कटिंग कर देंगे। ये देखिए यहाँ से इसको भी तिरछा कटिंग कर देंगे और जो बंद वाली साइड है वहाँ से इसको ओपन कर लेंगे। अब आपको हम इसे खोल के दिखाते हैं। तो आप देख सकती हैं कि खोलने के बाद में बिल्कुल भी कोना नहीं दिख रहा है। अब इसको हम क्या करेंगे कि ऐसे इसको रख के अस्तर को और नेट को, ये हमने साटन का अस्तर लिया है नेट के साथ, क्योंकि हम जो भी कपड़ा बना के देते हैं हम अच्छा वाला ही बना के देते हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब ऐसे ही कोई भी कपड़ा हमने लगा दिया, हम अच्छा वाला कपड़ा हम लगाते हैं। इसमें हमने साटन यूज़ किया है नेट के नीचे। तो देखिए हम बेल्ट है जो वो हम अपनी बाईस इंच की रखेंगे, जिसमें हम मार्जिन एक इंच रखेंगे। और ये हमारी जो बेल्ट वाला कपड़ा है ये थोड़ा सा कम है, लेकिन हम अलग से इसमें कपड़ा लगा के अंदर की साइड को इलास्टिक डालेंगे, वो आपको सिलाई करते टाइम पता लग जाएगा। तो आप देख सकती हैं कि हमने इनको पिनअप कर लिया है और कोना बिल्कुल भी नहीं दिख रहा होगा आपको। अच्छे से पिनअप करके हमने सेट कर लिया है। अब इसमें इसमें सिलाई लगानी है हमें। तो देखिए अब इसमें जहाँ तक हमने पिन पिन लगाई है वहाँ से हमें पूरे में सिलाइयाँ लगानी हैं इस तरीके से। ऐसे सिलाई लगाते हुए हम इसको तैयार कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जो आपकी उसमें झोल वगैरह आएंगे वो नहीं आएंगे, वो एकदम मतलब परफेक्ट बनेगी। इस तरीके से आप बनाएंगी सलवार तो। अब इसमें पूरे में हम इसको सिल देंगे, दूसरी साइड भी, और एक पैर को तैयार कर रही हैं दूसरे को हमें सेम करना होगा। तो देखिए ये हमने तैयार कर ली है। और अब हम क्या करेंगे कि जो ये कोना हमने कटिंग नहीं किया था उसको हम डेढ़ इंच के बराबर ही ऐसे तिरछा सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे सिलने के बाद इसको तिरछा सिलाई कर देंगे हम।
अब इसको कट कर देंगे, मतलब सिलाई करने के बाद कटिंग करना है, ना कि पहले। इस तरीके से एक छोटी सी प्लेट हमारी आ जाएगी। अब हम अपनी बेल्ट लेंगे और बेल्ट को फोल्ड कर लेंगे। ये हमने अलग-अलग पैर के लिए बेल्ट को दो दो भागों में बांट लिया है। अब हम इसका सेंटर निकाल लेते हैं और अस्तर के साथ इसको भी हमने अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। अब बेल्ट को हम इस तरीके से रख के और इसमें प्लेट डालेंगे। ये आसन वाली साइड है तो हम पहले इसको सीधा करके रखेंगे इस कपड़े को, जहाँ हमें प्लेट डालनी है। जिस कपड़े में प्लेट डलेंगी उसे नीचे रखेंगे और बेल्ट को ऊपर रखेंगे और जो सेंटर का निशान है और जो प्लेट अभी डाली थी वहाँ तक हमें प्लेट डालते हुए पहले हम दो इंच के बराबर इसको खाली सिल देंगे, मतलब। और फिर जो प्लेटों का डायरेक्शन है वो मैं अपनी साइड कर रही हूँ। फर्स्ट टाइम अपनी साइड करना है, सेकंड टाइम दूसरी साइड करना है, जिससे कि इसका जो लुक है वो बहुत प्यारा आता है। वो हम आपको जब प्लेट डल जाएंगी तब हम पूरा लुक दिखाएंगे। और आप हमारे चैनल से patiyala salwar, गाउन, मतलब जो भी आपको हमारे चैनल से कोई चीज़ पसंद आ रही है, कोई डिज़ाइन की सलवार आ रही है, तो आप हमें बेझिझक ऑर्डर दे सकते हैं बिना घबराहट के कि आपके पैसे तो नहीं मर जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप हम पे विश्वास करके हमें ऑर्डर कर सकते हैं। तो देखिए हम प्लेट का जो मतलब प्लेट की जो साइज़ है वो हम दो इंच के बराबर ले रहे हैं। और ये ध्यान रखें ये कोना और जो मैंने सेंटर किया था वो मिलना चाहिए, मतलब आधे कपड़े की प्लेट इधर आएंगी तो आधे की हमारी दूसरी साइड आएंगी। तो देखिए ये हमारा जो चौक का निशान था वो बिल्कुल यहाँ तक कंप्लीट हो गया, मतलब आधे कपड़े की प्लेट डल चुकी हैं, अब आधे की और डलेंगी। ऐसे ही आपको अपने दूसरे पार्ट में करना होगा, जैसे मैं आपको इसमें सिखा रही हूँ। अब जो जैसे डायरेक्शन अब मैंने अपनी साइड किया था, अब मैं इसको इसका जो डायरेक्शन है वो मैं दूसरी साइड करूँगी। ये देखिए इसका मुंह मैंने उस साइड कर दिया है। ये चीज़ ही सीखने की है बस dhoti salwar में, बाकी इसमें कुछ ऐसा नहीं है। तो इन्हीं चीज़ों पे आप ध्यान दोगे तो आप भी अपने लिए बहुत अच्छी dhoti salwar बना सकते हो। तो देखिए सेम हमको प्लेट डालनी है ऐसे दो दो इंच की, और वहाँ से भी हमें जैसे हमने फर्स्ट में दो इंच कपड़ा छोड़ा था तो इस वाली साइड को भी दो इंच छोड़ना है। और दो इंच छोड़ने के बाद हमें पूरा जो कपड़ा है वो अपना इसी कपड़े में एडजस्ट कर देना है। मतलब कपड़ा ना ही तो आपका प्लेट वाला बचना चाहिए और ना ही ये जो बेल्ट वाला है ये बचना चाहिए। तो ऐसे ही हम पूरे कपड़े की इसमें प्लेट डाल देंगे और दो इंच के बराबर हम इस साइड भी छोड़ेंगे। तो ये देखिए हमारे पूरे कपड़े की प्लेट डल चुकी हैं। आप देख सकती हैं लुक कितना प्यारा आ रहा है इनका। ये देखिए ये छोटी प्लेट भी है और पूरा अच्छे से लुक आ रहा है इनका। अब हम इसका जो ये वाली सिलाई है इसको लगा लेंगे। कपड़ा है जो उसको ऊपर की ऊपर की साइड करके एक सिलाई लगा लेंगे। इससे हमारी जो प्लेट है वो अच्छे से मजबूत हो जाती है, मतलब वो उधड़ती नहीं है। अब इसको तैयार कर लिया है। अब इसकी मोहरी को बना लेते हैं। तो मोहरी बनाने के लिए हमने कोई बुकरम वगैरह इसमें यूज़ नहीं की है। हमने अंदर कपड़ा लगा के डबल हमारा कपड़ा है और डबल ही हमारा अस्तर है, इस तरीके से हमने इसको सिल दिया। और इसकी जो चौड़ाई है वो दो इंच है, डेढ़ इंच रह जाएगी। जितनी आपको अपनी सलवार की हाइट बढ़ानी है, जैसे ये सलवार है वो अड़तीस इंच की हम बना के कंप्लीट करेंगे। उनकी हाइट है वो पाँच फुट दो इंच है, तो उस हिसाब से हम अड़तीस इंच की सलवार बना रहे हैं। तो हमने देखिए इसको इसको बढ़वा मोहरी बनानी है क्योंकि इससे इसकी हाइट बढ़ेगी। इससे आप जब झुकेंगी तो आपकी सलवार ऊपर से नहीं उठेगी। तो आपको अपने हिसाब से मोहरी की लेंथ बढ़ा देनी है। और ये आसन को जोड़ लिया है। और अब हम क्या करेंगे कि हमने जैसे हमने बताया था आपको सात इंच की बेल्ट तैयार है, लेकिन जो हमारा मार्जिन था वो उसमें नहीं था, तो इसीलिए हम अलग से कपड़ा जोड़ के और ऐसे अंदर की साइड फोल्ड करके फिर हम इसमें इलास्टिक डाल देंगे। तो देखिए हमने इसको अंदर की साइड कर दिया है और अब आसन वाली साइड को हम सिल देंगे। तो देखिए अब आसन वाली साइड को सिल दिया है। अब ये हमारी मोहरी वाली साइड है, इसको भी हम अच्छी तरीके से यहाँ से सिलाई कर देंगे। अब जो फिटिंग की सिलाई है वो लगा लेंगे और इसकी कमर वाली साइड में अपनी कमर से आपको इलास्टिक है वो चार इंच कम लेनी है, कमर से नाप के और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कटिंग करके सलवार हमारी तैयार है। फर्स्ट में हमने फ़ोटो लगा दी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।